नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। दोस्तों आज हम इसमें देखने वाले हैं एक सौ बयालीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे ज़्यादा प्रश्न दोस्तों आपको इसमें देखने को मिलेंगे वो रहेंगे उत्तराखंड के, और उसके अलावा जीके, हिंदी सब कुछ आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। ये सीरीज दोस्तों हमने 101 से शुरू की थी और बाकी 142 क्वेश्चन आज इसमें है, कल को 143 रहेंगे, तो 200 तक दोस्तों ये सीरीज हमारी इस तरह से चलेगी। उसके बाद कुछ आपके लिए अलग आएगा। बाकी ये वाली सारी वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी क्योंकि 42 वीडियो है, बाकी 144 वाला पार्ट मैंने ये पहले अलग से डाला हुआ था, तो इसे भी आप देख सकते हैं। बाकी विश्व इतिहास, बाकी यहाँ उत्तराखंड आपको यहाँ भी देखने को मिल जाएगा। तो पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, गुप्त वंश का वह शासक कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था? स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर समुद्रगुप्त। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला यहाँ पर जजिया कर को पुनः लागू किया था किसने? ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर अकबर नहीं होगा, ये होगा यहाँ पर हमारा इसका सही उत्तर औरंगजेब ने। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ छिहत्तर में। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, किस ग्रह के चारों ओर वलय है? तो ये आपको बताना है, ग्रहों के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं, बुध, शनि, शुक्र या फिर मंगल। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा यहाँ पर शनि, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों शुरुआत में आपको जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिलेंगे, बाकी उत्तराखंड, हिंदी सभी अभी आनी बाकी है। बाकी दोस्तों 100 क्वेश्चन तक आपको इस तरह के देखने को मिलेंगे जीके उत्तराखंड ऑप्शन वाले। बाकी फिर 42 क्वेश्चन दोस्तों या 50 क्वेश्चन अंत में आपको ऑनलाइन रूप में देखने को मिलेंगे उत्तराखंड के, जो कि वो भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे एग्जाम की दृष्टि से। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, विदेशी विनिमय प्रबंधन कानून फेमा किस वर्ष में लागू किया गया? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है। बाकी ऑप्शन बिल्कुल देखिए क्रम वाइज है, उन्नीस सौ छियानबे, सतानबे, अट्ठानबे या फिर उन्नीस सौ निन्यानबे। तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हमारा उन्नीस सौ निन्यानबे, तो एग्जाम में बन सकता है। अगला प्रश्न यहाँ पर, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो यहाँ पर आपको बताना किसने बनाई, तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, मंदिरों की पूर्ण भूमि भारत के किस राज्य को कहा जाता है? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या फिर केरल। तो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर सी। अगला यहाँ पर, कवि कालिदास किसके राजकवि थे? तो इनमें से आपको बताना है कवि कालिदास। तो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन नंबर सी। बाकी कालिदास दोस्तों इनका जन्म हमारे उत्तराखंड राज्य के ही रुद्रप्रयाग में हुआ था, कविल्टा में, कालीमठ कविल्टा में। ये हो जाएगा यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय।
अगला प्रश्न यहाँ पर शिवाजी के माता का नाम था, यहाँ पर आपको बताना है। तो शिवाजी के माता का नाम था दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर जीजाबाई। तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? अशोक, कुमारपाल, कुमारगुप्त या फिर चंद्रगुप्त। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा कुमारगुप्त, ऑप्शन नंबर सी। अगला यहाँ पर, अब यहाँ पर दोस्तों उत्तराखंड के क्वेश्चन आ गए हैं। तो बीच बीच में दोस्तों उत्तराखंड, हिंदी सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तो अगला प्रश्न यहाँ पर सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला दोस्तों ये हो जाएगा हमारा अल्मोड़ा। तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला अल्मोड़ा हो जाएगा, उसके बाद आएगा रुद्रप्रयाग, फिर पौड़ी, फिर उसके बाद बागेश्वर। तो इस तरह से दोस्तों ये है सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला 2011 के अनुसार, वो आपको चैट बॉक्स में बताना है सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला। अगला प्रश्न यहाँ पर उत्तराखंड में महिला साक्षरता दर कितनी है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी सत्तर दशमलव सात जीरो प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर बी औसत सात सत्तर अठहत्तर है। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा सत्तर दशमलव सात जीरो यानी सत्तर सत्तर जिसे याद रखिए। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला यहाँ पर महिषासुर मर्दिनी की प्रथम मूर्ति प्राप्त हुई थी, काशीपुर, श्रीनगर, द्वाराहाट या फिर चंबा। तो ये द्वाराहाट लिखा, द्वाराहाट हो गए। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा option number D Chamba, Chamba Tehri में है। अगला यहाँ पर उत्तराखंड राज्य में प्रतीक चिन्हों का निर्धारण कब किया गया? तो यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों, ये किया गया हमारा 2001 में। तो उत्तराखंड जो प्रतीक चिन्ह है दोस्तों ये किया गया था 2001 में। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला राज्य में आसियाना पार्क स्थित है। तो आसियाना पार्क दोस्तों ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी अल्मोड़ा में। तो अल्मोड़ा में है आसियाना पार्क, और से ओ अल्मोड़ा आसियाना, तो याद रख सकते हैं आसानी से। अगला प्रश्न यहाँ पर ये जनजाति से संबंधित प्रश्न है। जौनसारी जनजाति में सबसे अधिक शान शौकत वाला शान शौकत प्रकार के विवाह को क्या कहते हैं? दामोला, बाजदिया, बोईदोदुकी या फिर वेवकी। तो ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा बाजदिया सबसे शान शौकत वाला है, साधारण वाला ये ये वाला है ऑप्शन नंबर बी वाला। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही उत्तर है, शान शौकत वाला विवाह है। अगला यहाँ पर शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती है, ये आपको यहाँ पर बताना है। ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर मकर रेखा नहीं होगा, ये होगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर मौर्य मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? गुप्तचर, गूढ़ पुरुष, खोजी या फिर सामंत। तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा गूढ़ पुरुष।
अगला प्रश्न यहाँ पर, भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? हो जाएगा दोस्तों काली नहीं होगा, ये होगा जलोढ़। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, उत्तराखंड राज्य में आपातकालीन सेवा 108 शुरू की गई। तो 108 तो 8 ये हो जाएगा 2008, 15 मई 2008 ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। भुवन चंद्र खंडूरी उस समय मुख्यमंत्री थे। अगला प्रश्न यहाँ पर, कुब्जा मर्क किसका प्राचीन नाम है? अल्मोड़ा, काशीपुर, मुनस्यारी या ऋषिकेश? तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऋषिकेश। मुनस्यारी तिकसेन, काशीपुर गोविषाण, बाकी अल्मोड़ा के बहुत सारे नाम मिल जाएंगे। ये हो जाएगा हमारा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी। अगला यहाँ पर, शीश फूल नामक आभूषण शरीर के किस अंग में पहना जाता है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर शीश फूल तो सिर पर होगा, ऑप्शन नंबर बी माथे पर। अगला यहाँ पर, राज्य की दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है, तो किस जनजाति की दूसरी सर्वाधिक? तो पहली आएगी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी होगा, तो पहली थारू की है। यहाँ पर पूछा है दूसरी, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हमारा जौनसारी होगा इसका सही उत्तर। फिर तीसरे नंबर पर भोटिया, तो यहाँ पर होगा इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, तो ये होगा जौनसारी। अगला प्रश्न यहाँ पर, चैती मेला लगता है, तो चैती मेला दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर उधम सिंह नगर में लगता है हमारा चैती मेला, तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। दोस्तों रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छा है। अगला प्रश्न यहाँ पर, मंदाकिनी नदी का उद्गम किस ग्लेशियर से होता है? सतोपंथ, केदारनाथ ग्लेशियर, खतलिंग ग्लेशियर या चौराबाड़ी ग्लेशियर? तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा option number A Chaurabadi glacier. Satopanth Alaknanda, Khatling glacier Bhilangana नदी, तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न यहाँ पर, व्यपगत सिद्धांत किस प्रांत पर सबसे पहले लागू किया? तो ये आपको यहाँ पर बताना है किस पर लागू किया। तो डलहौजी के समय दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा सतारा, ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, ऑर्डर निश्चय रेखा किस देश के बीच की सीमा रेखा है? तो यहाँ पर आपको बताना है। तो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर पूर्वी जर्मनी और पोलैंड, तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला यहाँ पर, भेंकताल निम्न में से कौन से जनपद में स्थित है? तो भेंकताल दोस्तों चमोली या रुद्रप्रयाग, तो जल्दी से आपको बताना है चमोली होगा या रुद्रप्रयाग। तो हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी रुद्र प्रयाग में। तो दोस्तों इसी से मिलता जुलता ही, तो भेंक तो हो जाएगा रुद्रप्रयाग, पर भेंकल हो जाएगा चमोली में, तो मिलता जुलता ही है, तो हो जाएगा यहाँ पर हमारा रुद्रप्रयाग। तो अगला प्रश्न यहाँ पर, ऋषि गंगा और हनुमान गंगा नदी का संगम कहाँ पर होता है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। हनुमान चट्टी, जानकी चट्टी, नेटवाड़ या सप्तऋषि कुंड। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा यहाँ पर जानकी चट्टी में। अगला यहाँ पर उत्तरकाशी तथा तिब्बत को जोड़ने वाला दर्रा है, ये आपको बताना है। नीति ऑप्शन हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। चमोली में किंगरी बिंगरी नहीं हो सकता।
बारह होती है दोस्तों, ये भी नहीं होगा क्योंकि पिथौरागढ़ और चमोली, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी थांगला। तो ऑप्शन नंबर बी होगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर थांगला दर्रा। अगला यहाँ पर किस जिले की सीमा सात जिलों को स्पर्श करती है? तो इनमें से आपको बताना है। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी, कई बार एग्जाम में प्रश्न बन चुका है, सभी के लिए आसान है। तो ये हो जाएगा यहाँ पर पौड़ी, बाकी अल्मोड़ा और चमोली की छः छः, तो ये भी आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, ये अलंकार का प्रश्न दोस्तों, हिंदी से महत्वपूर्ण प्रश्न है और अलंकार भी सिलेबस में है। तो अलंकार आपको यहाँ पर बताना है। पीपर पात सरिसमंडोला में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास, रूपक, उपमा या फिर यमक। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी उपमा। अगला है, कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ए बी सी, तो ये तीनों हैं, तो ब्रिज नहीं होगा क्योंकि ये है पश्चिमी हिंदी की बोली। अगला प्रश्न यहाँ पर, काजू कौन सी भाषा का शब्द है? तो ये हो जाएगा दोस्तों काजू, इस तरह के जो भी शब्द हैं ये हो जाएंगे पुर्तगाली। पादरी, काजू, ये हो जाएंगे दोस्तों पुर्तगाली, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है यहाँ पर, बाला सरस्वती किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? तो ये आपको बताना है। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा कुचिपुड़ी, जो कि आंध्र प्रदेश में होता है, भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथक यूपी। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न यहाँ पर, यदि पंचायत भंग होती है तो कितनी अवधि के भीतर निर्वाचन कराना अनिवार्य है? तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है यहाँ पर दोस्तों, ये हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, छः माह होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। पंचायत भंग होती है तो छः माह के भीतर निर्वाचन कराना अनिवार्य होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो कई बार एग्जाम में बनता है, तो कल भी आया था दोस्तों इससे संबंधित प्रश्न है। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है, ये ऑप्शन नंबर बी पंचायती राज दिवस। अगला यहाँ पर प्रतिवर्ष मई में छोलिया महोत्सव का आयोजन होता है। ये जनपदों के नाम दिए हुए हैं, चंपावत, उधम सिंह नगर, पिथौरागढ़ या फिर बागेश्वर। तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हमारा पिथौरागढ़ में होता है, जबरदस्त। अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य की सबसे बड़ी व्यापारिक मंडी है? दोस्तों ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर हल्द्वानी, काफ़ी ज़्यादा बड़ी मंडी है, ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अगला यहाँ पर मत्स्य नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य, तो ये हो जाएगा दोस्तों अपना उत्तराखंड। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। और कब हुई थी ये आपको चैट बॉक्स में बताना है, बुक से ढूंढ कर ये आता है तो सीधे ही कमेंट बॉक्स में जुड़ से बता दीजिएगा। तो ये जगह ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न यहाँ पर माझीवन फूलों की घाटी स्थित है। दोस्तों ये माझीवन फूलों की घाटी चमोली वाली नहीं है, ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी उत्तर काशी में, उत्तर काशी में है। बाकी फूलों की घाटी चमोली, दूसरी फूलों की घाटी जो चिनाब घाटी है वो भी चमोली में ही है। तो ये हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी उत्तर काशी में। अगला यहाँ पर फेणी नाग देवता मंदिर स्थित है। तो परसों के पेपर में दोस्तों आया था हमारा, कौन सा मंदिर आया था? धौली नाग देवता, बहुत से अभ्यर्थियों ने उसमें पिथौरागढ़ कर दिया और बाकी फिर पता चला कि वो बागेश्वर में है धौली नाग वाला। तो ये भी दोस्तों जो फेणी नाग देवता मंदिर है ये भी हमारा बागेश्वर में ही है। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए।
अगला है प्रश्न है यहाँ पर सेंटर इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज कहाँ है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है सेंटर इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज कहाँ है। तो ये हो जाएगा दोस्तों मैसूर हमारा ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, तो ये यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये हो जाएगा उन्नीस सौ उनसत्तर में, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। आयोग दोस्तों कई बार इस प्रश्न को पुराने पेपरों में पूछ चुका है। अगला प्रश्न यहाँ पर डॉक्टर एम पी जोशी द्वारा लाखों गुफा की खोज की गई, तो ये जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ अड़सठ में, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर त्रिशूल लेख प्राप्त हुए हैं बाड़ाहाट, बाड़वाला, देवप्रयाग या कालसी। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी त्रिशूल लेख, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हमारा बाड़ाहाट से। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, बाड़ाहाट उत्तरकाशी से, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला यहाँ पर किस मंदिर के पास रावण शिला स्थित है? तो यहाँ पर आपको बताना है रावण शिला किसके पास स्थित है, तो ये हो जाएगा दोस्तों तुंगनाथ। तो ऑप्शन नंबर सी तुंगनाथ में बिना पूंछ वाले चूहे भी पाए जाते हैं। और इसके अलावा दोस्तों पिछली बार पूछा गया था कि रावण की तपस्थली पैरासकुंड कहाँ स्थित है, तो वो चमोली में है, पर रावण शिला दोस्तों तुंगनाथ मंदिर में है के पास स्थित है, तो ये हो जाएगा तुंगनाथ कहाँ है, रुद्रप्रयाग में। अगला यहाँ पर किस क्षेत्र को तपोभूमि भी कहा जाता है, यह आपको यहाँ पर बताना है। तो तपोभूमि गढ़वाल, ऑप्शन नंबर बी तपोभूमि गढ़वाल। अगला प्रश्न यहाँ पर किस नदी के तट पर लाखों गुफा स्थित है? तो मालिनी दोस्तों पौड़ी, सुयाल, तो ये हो जाएगा यहाँ पर, बाकी कोसी फिर इस साइड को, तो ये हो जाएगा यहाँ पर सुयाल, सालमनी सुयाल, बाकी गोला हल्द्वानी, तो ये हो जाएगा यहाँ पर सुयाल। अगला प्रश्न है यहाँ पर सुदर्शन शाह ने टिहरी रियासत, सुदर्शन शाह ने टिहरी को राजधानी कब बनाया? तो ये यहाँ पर पूछा गया है। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी तीस दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को। पर दोस्तों यहाँ पर अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पंद्रह है नहीं ऑप्शन में, तो यहाँ पर हम तीस कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन में अट्ठाईस दिसंबर भी रहता है तो आपको वही करना होगा, पर यहाँ पर है नहीं ऑप्शन में, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीस दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए, और जाते जाते दोस्तों एक शेयर भी जरूर करेगा, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो अगला प्रश्न यहाँ पर द्यारा संबंधित है, तो द्यारा दोस्तों आप सभी को पता है बुग्याल है, कहाँ स्थित है, तो उत्तरकाशी में है, तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न यहाँ पर कैलाश मानसरोवर झील की दूरी कितनी है, तो ये आपको बताना है। कैलाश से मानसरोवर झील की दूरी कितने किलोमीटर में है, तो ये यहाँ पर पूछा गया है। तो ये जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हमारा बत्तीस किलोमीटर। अगला प्रश्न यहाँ पर, ये दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, कंप्यूटर का इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में जरूर देखने को मिल सकता है। डेस्कटॉप पर आने के लिए शॉर्टकट कुंजी है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर इनमें से इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों option number D control plus O, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है।
अगला प्रश्न है, सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है? तो बिल्कुल आसान है, बचपन से आपने पढ़ा हुआ है। तो ये हो जाएगा दोस्तों central processing unit, option number A. अगला प्रश्न यहाँ पर सभा में कौन सी संज्ञा है? सभा, तो सभा हो जाएगा दोस्तों समूह, क्योंकि वहां पर भीड़ इकट्ठी है तो समूहवाचक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला कौन सा शब्द रूढ़ नहीं है? अब दोस्तों रूढ़ शब्द क्या होते हैं कि जिनका विभाजन ए, मतलब कि उनका विभाजन नहीं हो सकता, उन्हें आप तोड़ नहीं सकते, तो वो होते हैं रूढ़ हमारे। तो इनमें से बताना है यहाँ पर रूढ़ नहीं है, देवता, स्त्री, महर्षि या पत्थर। तो दोस्तों पत्थर ये भी रूढ़ है, स्त्री ये भी है, देवता ये भी है, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा महर्षि। तो महाधन ऋषि, इसको हमने तोड़ दिया। संधि भी इसमें कौन सी बनेगी? तो गुण संधि बनेगी, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला यहाँ पर वे शब्द जिन पर लिंग वचन कारक का प्रभाव पड़ता है कहलाते हैं, ये आपको बताना है। तो ये होते हैं दोस्तों अविकारी शब्द, ऑप्शन नंबर ए। जिन पर नहीं पड़ जिन पर पड़ता है तो ये होते हैं दोस्तों विकारी शब्द, जिन पर नहीं पड़ता है वो होते हैं अविकारी शब्द। थोड़ा आगे पीछे बोल गया मैं, ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर किस वाक्य में सार्वनामिक विशेषण है? किस वाक्य में सार्वनामिक विशेषण है? मोहन पांच केले खा गया, गजब। बच्चे चंदा मांग रहे थे, यह लड़का बहुत चालाक है, तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा यह है, तो ये हो जाएगा यह लड़का बहुत चालाक है, तो यह आपको पहचानना था। अगला प्रश्न यहाँ पर सकर्मक क्रिया कौन सी है? हंसना अकर्मक है, रोना ये भी अकर्मक है, दौड़ना ये भी अकर्मक है, तो लिखना हो जाएगा दोस्तों हमारा सकर्मक, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न यहाँ पर तत्सम कौन सा है? तत्सम यहाँ पर आपको बताना है। खंबा देख के ही लग रहा है कि खंबा तो हो नहीं सकता, चाम काजल ये भी नहीं हो सकता, क्यों को काजला, दोस्तों ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी चरम, ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों अभी आपको उत्तराखंड के महत्वपूर्ण वन लाइनर भी अंत में देखने को मिलने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। अगर आपने इसके अलावा और पार्ट को नहीं देखा है तो उन्हें भी प्लेलिस्ट में आकर प्रैक्टिस के लिए जरूर से देख लीजिएगा। अगला यहाँ पर जाह्नवी का पर्यायवाची शब्द है, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। जाह्नवी छड़दा हो नहीं सकता, अरविंद कमल का है, जानने वाली करना नहीं है, ये हो जाएगा सुरसरी। तो पर्यायवाची पूछा है, ये हो जाएगा भागीरथी, जाह्नवी, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न यहाँ पर आंख की किरकिरी होना मुहावरे का अर्थ यहाँ पर बताना है। धोखा देना हो नहीं सकता, कष्टदायक होना, बड़ा काम करना ये भी नहीं हो जाएगा, अप्रिय लगना, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है मृत सागर किन दे दोस्त किन दो देशों के बीच स्थित है? मृत सागर आपको यहाँ पर बताना है किन दो देशों के बीच है, ये हो जाएगा दोस्तों जॉर्डन और इजराइल, तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर भारत की आत्मा गांव में निवास करती है, यह कथन किसका है? जयप्रकाश नारायण, महात्मा गांधी, विनोबा भावे या फिर जी एल नेहरू। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा option number C, Mahatma Gandhi का कथन है। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगला प्रश्न यहाँ पर मुगल काल में किसे द्वितीय सिकंदर की उपाधि प्राप्त थी? तो ये हो जाएगा दोस्तों द्वितीय सिकंदर की उपाधि ऑप्शन नंबर सी अलाउद्दीन खिलजी को। तो इसका सही उत्तर होगा अलाउद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न यहाँ पर कौन सी पर्वत श्रेणी महाराष्ट्र में फैली है, ये आपको यहाँ पर बताना है। अब दोस्तों अरावली राजस्थान, विंध्याचल एमपी, बाकी हिमालय आपको बताई है। ये हो जाएगा अजंता, अजंता जिसे कोई नहीं जानता अजंता, ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा का प्रधान स्रोत है, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा होगा। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा कोयला, ऑप्शन नंबर सी। अभी तो देखा होगा कि आपने कोयला को लेकर बड़ा वो चल रहा था, तो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी कोयला। अगला यहाँ पर वह गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, ये आपको यहाँ पर बताना है। ये हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। अगला यहाँ पर तीसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तीसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो 1930, 31, 32, तो तीसरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1932 में। अगला प्रश्न यहाँ पर भारत में अंग्रेजों को भूमि खरीदने और बसने की अनुमति कब मिली? तो ये यहाँ पर पूछा गया है, तो ये हो जाएगा दोस्तों 1833, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न यहाँ पर बैरकपुर में सैन्य विद्रोह कब आरंभ हुआ, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 1824 में, 1824 होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला यहाँ पर 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसने किया था, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो हो जाएगा दोस्तों हमारा माउंटबेटन नहीं होगा, ये उसका उत्तर होगा सर पैथिक लॉरेंस ने। तो ऑप्शन नंबर डी होगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा में कैलाश मंदिर चट्टान काट कर बनवाया था, ये आपको यहाँ पर बताना है। थोड़े आज आपको जीके के प्रश्न ज़्यादा देखने को मिल रहे होंगे, पर अभी दोस्तों उत्तराखंड के वन लाइनर आपको मिलने वाले हैं, तो कुछ सौ प्रश्न तक इन्हें देखेंगे हम, अभी भी और उत्तराखंड के आने वाले हैं। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों यहाँ पर कृष्ण प्रथम, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न यहाँ पर संत कबीर शिष्य थे किसके, आपको यहाँ पर बताना है। कई बार एग्जाम में पूछा गया, ये हो जाए दोस्तों रामानंद के। कबीर के गुरु कौन थे? रामानंद। कई बार एग्जाम में बन चुका है, एल टी प्रवक्ता सब में आ चुका है, बाकी यूके ट्रिपल एस भी पूछ चुका है। अगला यहाँ पर कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था? तो कांग्रेस का दोस्तों सूरत विभाजन सबने सुना होगा, ये हो जाएगा 1907 में। अगला प्रश्न यहाँ पर खतलिंग रुद्रा देवी महायात्रा किस जिले में? अब दोस्तों खतलिंग ग्लेशियर कहाँ है? तो टिहरी में है, तो अपने आप ही दोस्तों ये भी कहाँ हो जाएगा? टिहरी। तो खतलिंग रुद्र देवी यात्रा महायात्रा है, ये हो जाएगा दोस्तों टिहरी में, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर परिमार्जन नेगी, परिमार्जन नेगी दोस्तों चमोली जनपद से संबंधित हैं, शतरंज में इन्होंने बड़ा नाम किया और ये आपको बताना है दोस्तों अर्जुन पुरस्कार कब मिला, तो ये मिला था इनको 2010 में, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर।
अगला उत्तराखंड का कौन सा वाद्य यंत्र बांसुरी के समरूप है, वो आपको इनमें से बताना है। मसकबीन, मोचंग, तुरैया, अलगोजा। तो अलगोजा होता है दोस्तों ये ऑप्शन नंबर डी, मुँह से बजाया जाता है, बांसुरी भी मुँह से बजाई जाती है। अगला निम्न में से कौन सा चर्म वाद्य यंत्र है? अब दोस्तों ये आपको बताना है, ध्यान से यहाँ पर आपको इसका उत्तर देना होगा। चर्म, मंजीरा, ढोर, मोचंग, तुरही। तो तुरही तो फोक वाद्य ये होगा नहीं, तो हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी डोर, चरम वाद्य डोर थाली। अगला यहाँ पर हमारा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के को देखकर, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को देखकर किसने कुमाऊं में मार्शल लॉ लगाया, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो अठारह सौ सत्तावन दोस्तों उस समय कौन थे, आंख बंद करके आप लगा सकते हैं हेनरी रैमजे, क्योंकि उसी समय कुमाऊं कमिश्नर वही थे, तो आसानी से आप कर सकते हैं हेनरी रैमजे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगला यहाँ पर ब्रह्म कमल किस देवता को चढ़ाया जाता है, ये हो जाएगा दोस्तों भगवान शिव को चढ़ाया जाता है ब्रह्म कमल। अगला यहाँ पर निम्न में से कोटद्वार से प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र था, उत्तर भारत, हितैषी, गढ़देश, स्वर्गभूमि। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी गढ़देश। तो गढ़देश होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला यहाँ पर कार्तिकेयपुर राजवंश का संस्थापक कौन था? तो कार्तिकेयपुर राजवंश का संस्थापक दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए वसंत देव या वासुदेव। बाकी चौदहवां राजा सुभिक्षी राज ये अंतिम था, तो हो जाएगा यहाँ पर हमारा वसंत देव ऑप्शन नंबर ए। तो अगला प्रश्न यहाँ पर श्रीदेव सुमन ने आमरण अनशन की शुरुआत कब की? तो ये यहाँ पर आपको बताना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। श्रीदेव सुमन ने आमरण अनशन की शुरुआत कब की? तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा तीन मई उन्नीस सौ चौवालीस को। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, तीन मई उन्नीस सौ चौवालीस को। बाकी पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ चौवालीस को शहीद हो गए थे। और आपको बताना है इनका जन्म कब हुआ था, श्रीदेव सुमन का पूरी डेट सहित आपको बताना है। और इनकी पत्नी का नाम भी दोस्तों एग्जाम में अभी पिछले बार पूछा जा चुका है। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। तो इनका जन्म कब हुआ था ये आपको बताना है। अगला प्रश्न यहाँ पर उत्तराखंड का सबसे ऊंचा बांध है, कोटेश्वर, जामरानी, नानक सागर, टिहरी। अब जहाँ पर दोस्तों टिहरी मिल गया, टिहरी उत्तराखंड नहीं भारत में एशिया में, ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी टिहरी बांध, दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर ऊंचाई है। नानक सागर बांध उधम सिंह नगर, जामरानी बांध गोला नदी पर, कोटेश्वर बांध भागीरथी नदी पर। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अगला यहाँ पर सबसे अधिक बाघ किस राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है, सबसे अधिक बाघ। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान होगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। राजा जी दोस्तों देहरादून में हाथियों के लिए जाना जाता है। अगला यहाँ पर लाई हरोबा किस राज्य का लोक नृत्य है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो हो जाएगा दोस्तों मणिपुर का, तो मणिपुर होगा इसका सही उत्तर। अगला राजा राम मोहन राय संस्थापक थे, तो ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय अठारह सौ अट्ठाईस, तो ऑप्शन नंबर बी होगा दोस्तों इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर गुज्जर प्रतिहार वंश की स्थापना की थी किसने, यहाँ पर आपको बताना है।
गुज्जर प्रतिहार वंश की राजधानी थी? काशी, कन्नौज, पाटलिपुत्र या अवंतिका? तो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा कन्नौज। अगला प्रश्न यहाँ पर किसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए, ये आपको यहाँ पर बताना है किसके शासनकाल में हुए थे। ये हो जाएगा दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी के काल में हुए थे सर्वाधिक मंगोल आक्रमण। अगला है बाणभट्ट दरबारी कवि थे किसके? तो बाणभट्ट दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा हर्षवर्धन। अगला है यहाँ पर लोधी वंश का वह शासक जिसने आगरा शहर की स्थापना की। vpdo पिछली बार में बन चुका है दोस्तों प्रश्न। ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर सिकंदर लोधी, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सिकंदर लोधी 1504 में, ऑप्शन नंबर ए। अगला यहाँ पर केदारनाथ मंदिर किस शैली में निर्मित है, ये आपको यहाँ पर बताना है। केदारनाथ मंदिर दोस्तों अपना केदारनाथ किस शैली में है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कत्यूरी शैली। और द्रविड़ शैली में दोस्तों जो देवप्रयाग में रघुनाथ मंदिर है द्रविड़ शैली में है, बाकी हूण शैली में जो जौनसार वाला है, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न यहाँ पर हरिद्वार से हिमालय तक के क्षेत्र को स्कंद पुराण में कहा गया, तो मानसखंड बिल्कुल हो नहीं सकता, ये हो जाएगा दोस्तों केदारखंड ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न यहाँ पर 2015 का ट्रैक ऑफ द ईयर चुना गया, तो बहुत पुराना क्वेश्चन हो गया है, फिर भी 2015 का ट्रैक ऑफ द ईयर चुना गया, तो हो जाएगा दोस्तों हमारा द्यारा बुग्याल को, तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला यहाँ पर रैमजे मूल रूप से निवासी थे, तो रैमजे से प्रश्न बन सकता है कि मूल रूप से कहाँ के निवासी थे, दोस्तों स्कॉटलैंड के थे, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर रुद्रप्रयाग जनपद का गठन किया गया, तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सतानबे में। उन्नीस सौ साठ में तीन बने थे, पिथौरागढ़, चमोली, उत्तरकाशी, उन्नीस सौ पचानबे उधम सिंह नगर, उन्नीस सौ अठासी में हरिद्वार, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न यहाँ पर उत्तराखंड एक्सप्रेस उपनाम है किसका, तो हो जाएगा दोस्तों सुरेंद्र सिंह भंडारी, सुरेंद्र सिंह भंडारी। कुंवर सिंह नेगी गढ़वाल का हातिम ताई, जसवंत सिंह बिष्ट पहाड़ का गांधी, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा दोस्तों राजकीय वेधशाला, राजकीय वेधशाला स्थित है, यहाँ पर आपको बताना है राजकीय वेधशाला, ये हो जाएगा दोस्तों नैनीताल में है, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर माँ हरियाली देवी, देवी मंदिर स्थित है, चमोली, रुद्रप्रयाग, नैनीताल या फिर पिथौरागढ़, तो हो जाएगा दोस्तों रुद्रप्रयाग में, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कुछ वन लाइनर उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो सबसे पहले दोस्तों देख लेते हैं यहाँ पर उत्तराखंड में शिक्षा व्यवस्था से प्रश्न, क्योंकि यहाँ से दोस्तों प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो हेमती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई। अगला पतंजलि योगपीठ की स्थापना कब हुई? तो दो हज़ार छह में हुई थी। अगला कुमाऊं विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी। अगला उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना इकतीस अक्टूबर दो हज़ार पाँच हल्द्वानी में है। अगला यहाँ पर गढ़वाल विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा मिला कब? तो पंद्रह जून दो हज़ार नौ। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों ये हो जाएगा पंद्रह जून दो हज़ार नौ। अगला यहाँ पर संस्कृत विश्वविद्यालय हरिद्वार की स्थापना कब हुई? तो ये प्रश्न बन सकता है एग्जाम में, ये हो जाएगा दो हज़ार पाँच में। तो दो हज़ार पाँच हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला यहाँ पर graphic era institute of technology की स्थापना हुई, तो ये हुई थी दोस्तों दो हज़ार आठ में, चौदह अगस्त दो हज़ार आठ को। अगला प्रश्न है यहाँ पर रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी अठारह सौ सैंतालीस में। अगला यहाँ पर गोविंद बल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी उन्नीस सौ साठ में, सत्रह नवंबर उन्नीस सौ साठ को। अगला है गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय को विश्वविद्यालय का दर्जा कब दिया गया? तो उन्नीस सौ बासठ में दिया गया था, स्थापना हुई थी उन्नीस सौ दो में। अगला प्रश्न यहाँ पर राजकीय वेधशाला, इसे हम अभी देख चुके हैं, तो ये नैनीताल में है। तो अब हम दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण संस्थानों को जो आपको सीधे याद रखने होंगे। प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी कहाँ है? तो नैनीताल में है। अगला यहाँ पर उत्तराखंड हिंदी अकादमी किसके नाम पर है? दोस्तों ये है पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल के नाम पर है उत्तराखंड हिंदी अकादमी। अगला यहाँ पर भारतीय सुदूर संवेदन संस्थान कहाँ है? तो ये है दोस्तों देहरादून में। तो देहरादून आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला है मुकुंदी लाल संग्रहालय किस जनपद में है? तो पौड़ी में है, पौड़ी में मुकुंदी लाल। अगला यहाँ पर राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान कहाँ पर है? तो ये देहरादून में है। अगला यहाँ पर जीबी पंत, गोविंद बल्लभ पंत हिमालयन पर्यावरण संस्थान और विकास संस्थान कहाँ है? तो ये दोस्तों कोसी कटारमल अल्मोड़ा में। अगला यहाँ पर राज्य में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की स्थापना कब हुई? दोस्तों ऋषिकेश में है दो हज़ार चार में। अगला प्रश्न है राज्य में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, तो वही है ऋषिकेश, ऑप्शन नंबर। अगला यहाँ पर श्रीनगर में राजकीय मेडिकल कॉलेज किसके नाम पर है? दोस्तों ये है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली के नाम पर, दो हज़ार आठ में स्थापना हुई थी। अगला देव संस्कृति विश्वविद्यालय कहाँ है? तो हरिद्वार में है। अगला यहाँ पर किस विश्वविद्यालय को दीन दयाल विश्वविद्यालय का दर्जा दिया है? तो ये हो जाएगा यहाँ पर श्रीदेव सुमन विश्वविद्यालय को। तो अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हजरत अलाउद्दीन अहमद अहमद साबिर की दरगाह कहाँ है? दोस्तों एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो यहाँ पर हम ऑनलाइन रूप में देख रहे हैं, तो सीधे आपको याद रखना होगा पिरान कलियर। तो हजरत पिरान कलियर तो रुड़की में है ये, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला यहाँ पर अशोक के शिलालेख किस स्थान से मिले? तो ये हो जाएगा कालसी। तो कालसी, बाकी यहाँ पर होता और चीज़ ऑप्शन होते कुछ भी, जैसे अलकनंदा, कोसी, कुछ भी ऑप्शन होते, पर यहाँ पर हम देख लें ऑनलाइन रूप में, तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा यहाँ पर, तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा यहाँ पर कालसी। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला यहाँ पर मुनि की रेती किस जनपद में है? तो मुनि की रेती दोस्तों टिहरी में है। अगला प्रश्न यहाँ पर राजाजी राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये दोस्तों हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न यहाँ पर चांदपुर गढ़ी के पास कौन सा पंचबद्री स्थल है? अब पंचबद्री है चांदपुर गढ़ी दोस्तों आटागाड़ नदी के यहाँ पर है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर आदि बद्री, तो ये आपको याद रखना है। अगला यहाँ पर भीम पुल किस स्थान पर है? माणा में। नदी कौन सी है? सरस्वती है, तो सब आपको याद रखना है। अगला प्रश्न यहाँ पर उत्तराखंड का सबसे प्रसिद्ध हिमकिरण स्थल है, तो औली, औली है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है।
अगला प्रश्न यहाँ पर रॉयल बंग, बंगाल टाइगर के लिए कौन सा पार्क जाना जाता है, कौन सा राष्ट्रीय पार्क है? हो जाएगा दोस्तों जिम कार्बेट पार्क। अगला यहाँ पर काग भुसुंडी ताल किस प्रसिद्ध स्थल के पास है? दोस्तों फूलों की घाटी के पास है, तो ये आपको याद रखना है। अगला यहाँ पर बाणासुर की पुत्री उषा के नाम पर किस स्थल का नाम है? तो ऊखीमठ का नाम है, जो कि क्या है, रुद्रप्रयाग में। अगला बूढ़ा केदार किस विकासखंड में? अब आजकल दोस्तों विकासखंड वाले प्रश्न भी एग्जाम में बनते हैं कि ये कौन सी तहसील में है, कुछ तरह के प्रश्न जो आजकल क्योंकि ज़्यादातर अभ्यर्थी ज़्यादा पढ़ चुके हैं, ये हो जाएगा घनसाली में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा 1840 में ब्रिटिश गढ़वाल की राजधानी कहाँ स्थानांतरित की गई थी? तो हो जाएगा दोस्तों हमारा पौड़ी गढ़वाल। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं जो कि आगामी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो अगला प्रश्न यहाँ पर बेड़ू पाको बारहमासा की धुन किस संगीतकार ने तैयार की थी? तो ये हो जाएगा दोस्तों स्वर्गीय श्री मोहन उप्रेती ने। पर्वतीय कला केंद्र की स्थापना भी की थी दोस्तों उन्होंने, मोहन उप्रेती ने दिल्ली में उन्नीस सौ अड़सठ में। तो ये हो जाएगा दोस्तों मोहन उप्रेती। अगला यहाँ पर पहाड़ी चित्रशैली पुस्तक के लेखक कौन है? तो बाकी वहाँ पर ऑप्शन रहेंगे, तो ये हो जाएगा दोस्तों किशोरी लाल वैद्य, बिल्कुल याद रखना आपको। अगला है कौन सी जनजाति काष्ठ शिल्प का कार्य करती है? कई बार एग्जाम में बन चुका है, काष्ठ शिल्प के लिए जानी जाती है, तो ये जानी जाती है दोस्तों राजी जनजाति। तो बिल्कुल आपको याद रखना है राजी जनजाति, सीधे प्रश्न और सीधे उत्तर आपको याद रखने होंगे। अगला यहाँ पर पेड़ों के नीचे गाए जाने वाले गीत कौन से होते हैं? तो ये होते हैं दोस्तों प्रणय गीत, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला यहाँ पर विवाहित लड़कियों के नहर की याद में गाए जाने वाला गीत कौन सा है? मायके की याद में, ये हो जाएगा दोस्तों खुदेड़, खुदेड़ हो जाएगा। अगला यहाँ पर पौराणिक देवताओं के सम्मान में गाए जाने वाले आह्वान गीत, तो जागर हो जाएगा ये, तो जागर आपको याद रखना है। अगला धान रोपते समय खेतों में गाए जाने वाला गीत कौन सा है? ये हो जाएगा हुड़की बोल गीत। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन जो एग्जाम में बनते हैं, अगर वहाँ पर आपको गलती होती है तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि ये आपको इस तरह की जैसे जो कुमाऊं गढ़वाल संस्कृति से जो प्रश्न बनते हैं ये आपको आने चाहिए। तो ये हो जाएगा हुड़की बोल गीत। अगला यहाँ पर चांदनी रात में स्त्री पुरुषों द्वारा किया जाने वाला श्रृंगारिक नृत्य है, तो ये हो जाएगा दोस्तों चांचरी, बिल्कुल आसान है। अगला भोटिया लोगों द्वारा किया जाने वाला युद्ध नृत्य कौन सा है? तो हो जाएगा पौना, हाथ में रुमाल लेकर किया जाता है। अगला मायके की याद में नवविवाहितों द्वारा किया जाने वाला नृत्य, तो हो जाएगा दोस्तों झुमेलो, ये भी आपको याद रखना है। अगला यहाँ पर चांच नृत्य को कुमाऊं क्षेत्र में क्या कहा जाता है? तो हो जाएगा झोड़ा कहा जाता है। अब दोस्तों अब यहाँ पर हम अंत में ये उत्तराखंड की अनुसूचित जातियों एवं जनजाति से दस महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं, जो कि आगामी एग्जाम के लिए दोस्तों महत्वपूर्ण होंगे ही। तो सीधे आपको याद रखना है, मध्य हिमालय की सबसे अधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? बाकी ऑप्शन में क्या होता है, भोटिया, राजी, जौनसारी, बाकी इस तरह से ऑप्शन में होते, पर यहाँ पर हो जाएगा भोटिया, तो सीधे आपको याद रखना होगा। अगला बागनाथ देवता की पूजा कौन सी जनजाति करती है? तो ये हो जाएगा राजी जनजाति करती है बागनाथ देवता की पूजा। अगला किस जनजाति की भाषा तिब्बती और मुंडा है? तो ये भी हमारी राजी की, तो ये भी आपको याद रखना है।
अगला यहाँ पर सयाना नामक पद किस जनजाति में पाया जाता है? तो ये हो जाएगा दोस्तों जौनसारी में। तो सीधे आपको याद रखना है सयाना नामक पद जौनसारी में। अगला यहाँ पर राज्य में अनुसूचित जनजाति की कुल आबादी का कितना प्रतिशत है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। राज्य में अनुसूचित जनजाति यानी कि अनु सॉरी मैं ही गलत पढ़ रहा हूँ, अनुसूचित जाति यानी कि एससी, तो ये हो जाएगा दोस्तों अठारह दशमलव आठ। तो ये आपको याद रखना है। अगला यहाँ पर राज्य सेवाओं में अनुसूचित जाति को ये हो जाएगा उन्नीस प्रतिशत आरक्षण है, बाकी एसटी को चार है, ओबीसी के लिए चौदह है। अगला यहाँ पर प्रतिशत के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला जनसंख्या वाला जनपद है प्रतिशत के अनुसार, तो ये हो जाएगा दोस्तों उधम सिंह नगर। अगला यहाँ पर नानक मत्ता और कौन सी सीट अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी के लिए आरक्षित है? तो ये हो जाएगा दोस्तों चक्राता, सिर्फ दो ही सीट है, तो नानक मत्ता और चक्राता। अगला प्रश्न यहाँ पर वीर केसरी चंद किस फौज में सेनानी थे? तो दोस्तों ये आज़ाद हिंद फौज में थे। अगला प्रश्न यहाँ पर जौनसार से उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री बनने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो यहाँ पर पूछा गया है, तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा गुलाब सिंह। तो गुलाब सिंह थे, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना होगा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे एक सौ बयालीस महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, और जाते जाते हो सके तो एक शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो thank you friend, thank you so much. बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।